अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में दोस्तों मैं बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मैं देने वाला हूँ। डेट में आपको बताने वाला हूँ, बहुत ही अहम जानकारी आपको देने वाला हूँ। साथियों, यदि अभी आप वहीं जान यदि आप जाना चाहते हो कोई भी कंट्री, खास तौर पे गल्फ़ के किसी भी कंट्री में यदि आप जाना चाहते हो, कुवैत जाना चाहते हो या कतर जाना चाहते हो, तो आप लोगों को मैं बता दूं दोस्तों, अभी कतर का और कुवैत का वीज़ा जो है वो बहुत ही कम दिया जा रहा है, यानी Work Visa जो है वो दिया जा रहा है, पर दोस्तों बहुत ही कम दिया जा रहा है। अभी दोस्तों कुछ दिन पहले ही अनाउंसमेंट किया गया था कि जनवरी से ही दोस्तों नया वीज़ा को पहले के तरह नॉर्मल इशू इशू किया जाएगा। इसके पीछे दोस्तों बहुत सारे वजह हैं, खास तौर पे कोरोना पेंडेमिक जब से आया है, जब से आया था तभी से दोस्तों जो नॉर्मल वीज़ा था, पहले जिस तरह से visa, work visa, employment visa जो प्रोवाइड किया जाता था कंपनियों की तरफ से, उस तरह से अभी इशू नहीं किया जा रहा है, इशू नहीं किया जा रहा है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें जो स्टार्ट हो जाएंगी वो जनवरी से होगा। तो अभी जिस कंसल्टेंसी के थ्रू, जिस एजेंट के थ्रू यदि अभी आप जाना चाह रहे हो, यदि कोई भी कंट्री का आपका वीज़ा निकल रहा है तो आपको इस पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है कि ऐसे भी चक्करों में ना पड़े जिसकी वजह से आपको फ्रॉड, फ्रॉड, फ्रॉडिंग का सामना करना पड़े। क्योंकि दोस्तों अभी बहुत सारे कंसल्टेंसी जो है वो खोल के अपने दुकान के तरह दोस्तों ऑफिस को बैठे हुए हैं और आप लोगों के साथ दोस्तों फ्रॉड का ये काम काफ़ी दिनों से कर रहे हैं। तो साथियों यदि अभी आप जाते हो तो सबसे पहले दोस्तों उनका लाइसेंस, उनका लाइसेंस को चेक जरूर कीजिएगा कि वो लाइसेंसी अप्रूव्ड उनके पास है या नहीं है, तभी आप जाइएगा। या फिर उन, उन कंसल्टेंसी के बारे में पता कर लीजिएगा कि वो पहले, पहले कितने लोगों को भेज चुके हैं और जिन लोगों को भेजे हैं उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि उनके द्वारा ही आपको बताया जाएगा कि ये जो कंसल्टेंसी है वो जेन्युइन है या फ्रॉड है। तो दोस्तों अभी आप वीज़ा तो निकल रहा है पर वैसा नहीं निकल रहा है जैसे पहले, पहले की तरह दोस्तों निकलता था। पर हाँ, जहाँ तक मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि जनवरी के महीने से सारा वीज़ा जो है वो इशू होना फिर से स्टार्ट हो जाएगा। जिस तरह से पहले वीज़ा को इशू किया जाता था उस तरह से फिर से वीज़ा स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों अगली जो अपडेट साथियों आ रही है वो चेकिंग को लेकर आ रही है। तो साथियों यदि आप अभी आप रह रहे हो तो आपको एक बात का ध्यान देना है कि हर वहाँ पे हर एक चीज़ों का वहाँ पे चेकिंग की जा रही है। अभी कोई भी तरह का दोस्तों इलीगल एक्टिविटी अभी आप ना करें, क्योंकि यदि अभी आप इलीगल एक्टिविटी करते हुए पकड़े जाते हो तो आपको तुरंत ही आपको वहाँ से जेल भी जानी पड़ेगी। जेल के साथ साथ आपको हमेशा के लिए डिपोर्ट भी कर दिया जाएगा। तो यदि आप वहाँ पे अभी रह रहे हो तो इलीगल एक्टिविटी में कोई भी इन्वॉल्व आप ना हो, ज़्यादा पैसे के कमाने के चक्कर में ऐसा नहीं कोई वीज़ा आपका कहीं और हो, काम जाके आप कहीं और कर रहे हो, क्योंकि दोस्तों ऐसा बहुत सारे वर्कर जो है वहाँ पे अभी ऐसा करते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जहाँ का वीज़ा आपका लगा हुआ वहीं पे, वहीं पे जाके काम करें। और जो भी लोग अभी आप आप लोग आने वाले हैं कोई भी गल्फ़ कंट्री में, तो आपको बता दूं दोस्तों, ऐसी कोई सामान लेकर अभी आप ना आए जिसके बाद आने के वजह से आप एयरपोर्ट पे ही पकड़े जाओ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश में प्रतिबंध नहीं होता है, पर बहुत सारी दोस्तों चीज़ें जो होती है वो गल्फ़ कंट्री में आने के बाद कुवैत हो या कतर हो, वहाँ पे प्रतिबंध लग जाता है। यानी दोस्तों यदि आप वो चीज़ लेकर वहाँ पे एयरपोर्ट पे जाते हो तो कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो पहले आप जब जा रहे हो कंट्री तो उसके बारे में पता कर लीजिए, जो सामान लेकर आप जा रहे हो कि वहाँ पे ले जाना ये लीगल है या नहीं है, ये आप पता कर लीजिए, उसके बाद ही लेके जाइए। क्योंकि आए दिन दोस्तों हर दिन वहाँ पे कुछ ना कुछ लोग पकड़े जाते हैं भारी मात्रा में, कभी सिरप को लेकर, कभी टैबलेट को लेकर, कभी कैप्सूल को लेकर, जो कि वहाँ जो कि इंडिया पाकिस्तान में नॉर्मल होता है, यानी वो ले जा सकते हैं, पर गल्फ़ कंट्री में जाके वो लोग पकड़े जाते हैं। तो दोस्तों ये छोटी सी अपडेट थी, छोटी सी खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।